ये basically as same as is जो भी बेसिक फंक्शनलिटी या फिर कहो कि आप एडवांस भी फीचर्स हैं, कुछ ऐसा नहीं कि टोटल के टोटल फीचर्स यहाँ पे एम एस वर्ड जैसे हैं। यस, कंपेयर कंपेरेबली बहुत सारे ऑप्शन जो एम एस वर्ड में आप करते हैं, जो एक्टिविटी करते हैं, वो यहाँ भी Google Docs में भी हैं। तो हम थोड़ा सा Google Docs का इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि Google Docs है क्या चीज़। तो जो Google Docs है ये अराउंड 2006 में इंट्रोड्यूस हुआ था। ये गूगल डॉक्स, सीट और स्लाइड एक साथ ही इंट्रोड्यूस हुए थे, ठीक है। तो ये जो गूगल डॉक है वो एम एस वर्ड की तरह सेम एज काम करता है। जो गूगल आपका सीट है वो एक्सेल की तरह काम करता है और जो गूगल स्लाइड है वो आपको प्रेजेंटेशन पावर पॉइंट की तरह काम करता है। तो हम इसमें अभी देखने वाले हैं क्या क्या सीखने वाले हैं कि इंट्रोडक्शन टू डॉक, ठीक है, Getting Started विद डॉक्यूमेंट, यानी कि हम डॉक्यूमेंट को कैसे स्टार्ट करेंगे, कैसे डॉक फाइल क्रिएट करेंगे। टेक्स्ट बेसिक, यानी कि हम फॉन्ट में क्या फॉन्ट वहाँ पे जब टेक्स्ट वगैरह चीज़ें लिखेंगे वो सारी चीज़ें कैसे क्लियर करेंगे, कैसे क्रिएट करेंगे, कैसे बोल्ड वगैरह सारी चीज़। Formatting text and adding hyperlinks, header and footers, page number breaks, working with tables and inserting image, sharing and collaborating, adding and replying to comment, keyboard shortcuts. तो ये सारे के सारे चीज़ें हम इस अभी इस सेक्शन में देखने वाले हैं Google Docs के बारे में। तो हमारा जो इंट्रोडक्शन है कि when working with the word processing applications like a Google Doc, it's important to be a comfortable with the document interface. जब मैंने आपको uh, ये चीज़ मैं बता रहा हूँ कि कोई भी सॉफ्टवेयर हो, कोई भी टूल्स हो, उनको सीखने से पहले उनकी जो इंटरफेस है उनसे इंट्रोड्यूस होना कंपलसरी होता है। Then तभी आप क्या कर सकते हैं कि अपना वर्क इफेक्टिवली आप कर सकते हैं, ठीक है। तो हम अभी चलेंगे और अपने स्क्रीन पे बताऊंगा कि गूगल डॉक के इंटरफेस कैसे दिखते हैं, कैसे हम उनको क्रिएट करते हैं, कैसे हम उनको एक्सेस करते हैं। नाउ एक छोटा सा यहाँ पे ये भी है कि the Google Doc interface includes the toolbar at the top of the screen as well the document itself and allow you to type and modify text in addition to sharing a document with the others. ये सारे के सारे ऑप्शंस जो भी हैं मैं सारा अभी आपको लाइव दिखाऊंगा। तो मैं अपने क्रोम पे आता हूं और क्रोम पे आने के बाद, क्रोम पे मैं बार बार क्यों आ रहा हूं, क्योंकि क्रोम ही प्लेटफॉर्म है जो गूगल ब्राउज़र्स हैं जिसके ज़रिए हम GooglWorkspace के सारे के सारे टूल्स को एक्सेस कर पाते हैं, ठीक है। Because ये जितने भी हैं वो सारे के सारे ऑनलाइन वर्क करते हैं। आप ऑफलाइन भी इनको ये कर सकते हो, बट ऑफलाइन करोगे तो वो जैसे नेट से कनेक्टेड होगा वो सारे सारे के फाइल आपको वहाँ अपलोड होते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है। नाउ मैं बात करता हूँ गूगल डॉक का। तो गूगल डॉक को हम ओपन कैसे करते हैं? गूगल डॉक का ओपन करने का दो तरीका है, ठीक है, मल्टीपल वे भी हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन मैं दो बेसिक तरीका आपको बताऊँगा, ठीक है। वो क्या है कि पहला आपके क्या है कि आप जाओ, जो जो बेसिक वे है किसी भी ऐप्स को ओपन करने के लिए, आप गूगल क्रोम ओपन करो, आप यहाँ पे आओ, गूगल ऐप्स के ऊपर आओ और डॉक्स पे क्लिक कर दो। तो ये आपको क्या करेगा, जो डॉक्स के इंटरफेस है, जिस तरह अगर आप एम एस वर्ड वगैरह खोलते हो, ओपन करते हो, तो इस तरह से ओपन करने के बाद एक इंटरफेस आता है। Then आपको यहाँ पे क्या मिलता है, डॉक्स मिलते हैं, यहाँ पे सर्च बॉक्स आ रहा है, यहाँ पे GoogleWorkspace का ये आ रहा है कि यहाँ से भी आप सर्च कर सकते हो। Now start a new document, यहाँ पे आपको कुछ templates गैलरी दिख जाती हैं, रिसेंट डॉक्यूमेंट जो आपने क्रिएट कर रखा है वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे आप रिसेंट में देखते हो, ठीक है, ये सारी चीज़ें। नाउ मैं अगर बात करूँ, मुझे ब्लैंक डॉक्यूमेंट चाहिए तो मैं ब्लैंक पे क्लिक करूँगा और कंट्रोल के साथ जब क्लिक करेंगे ना तो ये न्यू टैब में ओपन होगा। कंट्रोल के साथ क्लिक करेंगे तो न्यू टैब में, अगर मैं इसी पे केवल क्लिक कर दूँ तो इसी टैब में ओपन होगा, ठीक है, आप देख पा रहे हैं इसी टैब में ओपन हो रहा है। तो मैं कंट्रोल के साथ यहाँ पे क्लिक करके ब्लैंक डॉक्यूमेंट, तो ब्लैंक डॉक्यूमेंट में आप कोई नहीं आपने ये सर्च किया है, कोई templates यूज़ नहीं किया, तो ये पूरा का पूरा ब्लैंक आपको ये डॉक्यूमेंट मिल जाता है। अगर आप यही कोई यहाँ पे सर्च करके टेम्पलेट गैलरी सर्च करके या आप टेम्पलेट गैलरी में जा करके, अभी जो हमारा जनरल है और जनरल में आकर के कोई भी यहाँ पे आप देख करके जो आपको चीज़ें दिख रही हो या अच्छा लग रहा हो या फिर जिस तरह की डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट्स हो, वो सारे का सारा चीज़ें यहाँ पे क्या कर सकते हो आप, उनको यूज़ करके अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हो या फिर अपना डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हो। जैसे मान लो मुझे ये कवर पेज क्रिएट करना हो तो मैं ये टेम्पलेट ले लूँगा और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये क्या करेगा, हमारा इस टेम्पलेट को एम गूगल डॉक में क्रिएट कर देगा। देख पा रहे हो यहाँ पे, तो मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ, अपना कंटेंट मैं ऐड कर दूंगा, यहाँ पे हेडिंग जो प्रोजेक्ट नेम मेरा अगर होगा वो चीज़ सारी चीज़ें ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो मैं आता हूँ ब्लैंक वाले पे, ब्लैंक because यहाँ से आपको सारी चीज़ें स्क्रैच से समझ में आएंगी। तो आप देख रहे हो टॉप में क्या है, अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट। ये यहाँ पे आकर के जैसे ही आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आप अपने documents का, अपने डॉक का नेम दे सकते हो। तो मैं दे रहा हूँ ट्रेनिंग, ट्रेनिंग डॉक डेमो, ठीक है, मैंने ये दे दिया नेम। तो इस तरह से आप नेम देंगे। यहाँ पे देखेंगे ऑटोमेटिक ये सेव ले रहा है पर फाइव सेकेंड, पर विद इन टेन सेकेंड्स ये क्या करता है, ऑटोमेटिक सेव करता है। आपने आपके जो भी आपने क्रिएट किया, जो भी आपने एक्टिविटी यहाँ पे किया, वो हमेशा क्या करता है, ये सेव करता है ऑटोमेटिक, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये थोड़ा सा इजी रहता है कि आपको जैसे एम एस वर्ड में आपका काम करते करते वो क्लोज हो गया तो वो क्या करता है कि अभी तो उसमें एडिशनल फीचर्स आ चुके हैं कि वो रिकवर कर लेता है, लेकिन पहले फीचर्स क्या थे, अगर आप सेव नहीं किए तो वो फाइल आपका डिलीट हो जाता था, रिकवर करना थोड़ा सा हार्ड होता था, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि आपका एवरी सेकेंड से ये अपडेट होते रहता है, आपका चीज़ें सेव होती रहती हैं। नाउ तो जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे हम नेम क्रिएट कर सकते हैं, नेम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपका है कि कोई मान लीजिए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है तो आप स्टार भी कर सकते हो। और ये जो फिल्टर आपका है गूगल ड्राइव में जहाँ स्टार आप देख रहे थे वो सा चीज़ें या वो, वो आपको दिखेंगी। जैसे मैंने यहाँ पे स्टार कर दिया और मैं यहाँ पे जा करके और अपना ड्राइव ओपन करता हूँ, ड्राइव ओपन किया और मैं जब स्टार यहाँ पे आकर के देखूँगा स्टार में, तो आप देख रहे हैं ट्रेनिंग डॉक डेमो आ गया। बिकॉज जितने भी आपकी GooglWorkspace की टूल्स हैं, जिन जो भी फाइल लोकेशन या फाइल फोल्डर लो एक्सेस करते हैं, वो सारे के सारे चीज़ें जाकर कहाँ से होती हैं? गूगल ड्राइव। जिस तरह आपके विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम पे आप जो भी चीज़ें काम करते हो वो कहाँ सेव करते हो? फाइल एक्सप्लोरर में आपका वो फाइल एक्सेस करते हो। सेम उसी तरह आप डॉक का काम करो, सीट पे काम करो, स्लाइड पे काम करो, फोल्डर क्रिएट करो, वो सारे के सारे काम आपके कहाँ सेव होते हैं? गूगल ड्राइव में। वहीं से आप एक्सेस करते हो। तो आपको ये भी समझ में आएगा कि स्टार का क्या बेनिफिट है, ठीक है। नाउ उसके जस्ट नीचे आपको ये टैब्स और मेन्यूज मिल जाते हैं, जो कि अलग-अलग ग्रुप ऑफ फंक्शंस को ये कलेक्ट किए रहते हैं। फाइल के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, edit के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, व्यू के अंदर आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, इंसर्ट के अंदर मिल जाएंगे, फॉर्मेट के अंदर मिल जाएंगे ऑप्शन आपको बहुत सारे, टूल्स के भी अंदर मिल जाएंगे ऑप्शंस, एक्सटेंशन के अंदर मिल जाएंगे, हेल्प के अंदर, तो हेल्प यहाँ पे ले सकते हैं। नाउ ये जो बार होता है, एक तरह से आप इसको बोल सकते हो क्विक एक्सेस टूल बार भी बोल सकते हो, कि यहाँ पे जो भी फ्रिक्वेंट यूजेज होते हैं आपकी डेली बेसिस पे जो ये चीज़ें यूजेज होने वाली होती हैं, उनको यहाँ पे लिस्ट आउट कर दिया जाता है, कर दिया गया है, और आपको आप उसको ईजिली एक्सेस कर पाते हैं, ठीक है। नाउ अब मैं आता हूँ अपने स्लाइड पे एक बारी और मैं देखूंगा कि यहाँ पे क्या है। तो मैंने आपको ये सारे के सारे चीज़ें बता ही दिया, ठीक है। इसमें क्या मैंने नहीं बताया कि ओरिएंटेशन चेंज करना। जैसे अभी आप देख रहे हैं कि इसका पेज का ओरिएंटेशन क्या है, प्रोटेट है। ओरिएंटेशन क्या है, प्रोटेट है। मैं चाहता हूं कि इस जो हमारा डॉक्यूमेंट है इसकी ओरिएंटेशन लैंडस्केप हो जाए, या फिर जो अभी मार्जिन मैं यहाँ से टेक्स्ट लिख पा रहा हूँ, मैं अभी यहाँ से टेक्स्ट लिख पा रहा हूँ, मैं इस टेक्स्ट को आ, और नैरो मार्जिन दूँ, तो वो सारे चीज़ें मैं सेटिंग कर सकता हूँ। कहाँ से करूँगा, मैं फाइल पे जाऊँगा, मैं यहाँ पे पेज सेटअप पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि आपका जो अप्लाई होगा होल डॉक्यूमेंट्स पे अप्लाई होगा, राइट। मैं यहाँ पे जाऊँगा और लैंडस्केप करके यहाँ पे जो टॉप के मैं चाहूँगा कि 0.5 हो जाए, अगेन मैं 0.5 इसको कर देता हूँ, अगेन 0.5, 0.5, ऑल टाइम, यानी कि टॉप बॉटम लेफ्ट राइट चारों तरफ से मैं इनकी मार्जिन्स 0.5 इंच ले रहा हूँ, यानी हाफ इंच ले रहा हूँ मैं। तो मैं ओके करूँगा तो देखिए यहाँ पे कि इसकी जो लेंथ है यहाँ पे मार्जिन कम हो गया और जो इसका लैंड ये जो आपकी ओरिएंटेशन है वो लैंडस्केप हो चुकी है, ठीक है। इस तरह से आप अपने ओरिएंटेशन एंड वो चीज़ें कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास दो पेज हैं, अभी मैं दिखाता हूँ आपको एक चीज़। यहाँ पे मैंने इसको 100% किया और मैं यहाँ पे लिखता हूँ पेज वन और मैं लास्ट पेज पे जाता हूँ और मैं लिखता हूँ पेज टू, और मैं अगेन एक पेज लेता हूँ, पेज थ्री। अभी देखिए इसका बेनिफिट क्या है कि मैंने पेज वन मेरा ओरिएंटेशन क्या है, लैंडस्केप है, और मैं पेज टू को ओरिएंटेशन करना चाहता हूँ प्रोटेट, तो वो भी कर सकता हूँ। फाइल में गया, पेज सेटअप, और यहाँ पे जा करके मैं होल डॉक्यूमेंट ना करके सिलेक्टेड कंटेंट या वो वो कर सकता हूँ। अभी मैं सिलेक्ट कंटेंट नहीं किया था, यह बस जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया, फाइल एंड पेज सेटअप, और सिलेक्टेड कंटेंट आ गया, सिलेक्ट कंटेंट, और सिलेक्ट कंटेंट में जा करके ओके कर दूंगा तो आप देखेंगे, सॉरी मैंने अभी कुछ चेंज नहीं किया, मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, अगेन मैं फाइल पे जाता हूँ, पेज सेटअप, और यहाँ पे सिलेक्टेड कंटेंट, और ये मैं प्रोटेट कर दिया और ओके कर दिया। तो अभी आप देखेंगे कि इसकी जो पेज टू वाली थी हमारी, वो क्या हो गया, पेज वन क्या है, इस तरह से आपका पेज वन हमारा लैंडस्केप है, पेज टू हमारा प्रोटेट हो गया, एंड then page three जो हमारा है वो अगेन लैंडस्केप है। तो इस तरह से आप मल्टीपल पेज को भी अलग अलग ओरिएंटेशन में चेंज कर सकते हैं। ये फीचर्स आपको डॉक फाइल प्रोवाइड करता है। ठीक है, इसमें भी आपको जो भी और चीज़ें हैं मैं आपको बता रहा हूँ इनको सारे को नेक्स्ट वन बाई वन करके। मैं अगर देख लेता हूँ एक बार नेक्स्ट आइटम्स क्या हमारे पास हैं, Google Docs कीबोर्ड शॉर्टकट्स हैं। ठीक है, कोई इशू नहीं है। यहाँ पे मैं एक बार आता हूँ, यहाँ से मैं आपको नेविगेट करता रहूँगा कि आपको हम लोग क्या क्या सीख चुके हैं। तो getting started with your document हमने सीख लिया है। और भी इसमें क्या है कि हमने तो दो तरीका सीखा, ये पह, पहला तरीका कि हम अपना फाइल ये एक्सेस कैसे करेंगे, डॉक क्रिएट कैसे करेंगे। दूसरा तरीका, पहला तरीका मैंने आपको बताया कि यहाँ से आप जा करके डॉक पे क्लिक करेंगे, वहाँ चले जाएंगे। दूसरा तरीका है कि आप जिस भी फोल्डर में आपको पता होगा, पता होना चाहिए कि आप ये फोल्डर में हमारा सेव हो रहा है। जैसे हम अभी आते हैं अपना माई ड्राइव पे, और जो हमने फोल्डर अभी पिछले वीडियोस में क्रिएट किया था, ट्रेनिंग डेमो वाला जो फोल्डर हमने, वह भी हम लोग देखते हैं training demo, training demo folder जो हमारा था, मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ पे आने के बाद मैं चाहता हूँ कि जो मैंने डॉक्यूमेंट फोल्डर क्रिएट करूँ, डॉक फाइल क्रिएट करूँ, वो इसी फोल्डर में क्रिएट हो। तो मैं सिंपली राइट क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख रहे हैं गूगल डॉक, मैं गूगल डॉक पे क्लिक करूँगा, क्रिएट ऐड एंड शेयर, ठीक है, क्रिएट एंड ऐड शेयर पे क्लिक करेंगे तो ये जो हमारा है, अब इसमें देखिए यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे क्रिएट होगा और मैं इसका नेम दूंगा, अभी अनटाइटल है इसलिए यहाँ पे सेव में नहीं दिखा रहा है। जैसे ही मैं इसका नेम दूंगा कि docs docs within within folder, ठीक है, मैं जैसे ही डॉक विद इन फोल्डर यहाँ पे नेम दूंगा और ये जैसे ही सेव होगा, यहाँ पे आप देखेंगे कि वो आपका अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट अभी दिखा रहा है। और जैसे ही एक बार इसको मैं रिफ्रेश करूँगा तो हमें क्या दिखाएगा, यहाँ पे ये अभी सेव नहीं, अब अभी सेव हुआ, अभी देखिए ये अपडेट हो जाएगा डॉक विद इन फोल्डर। तो यहाँ पे देख रहे थे अभी सेविंग हो रहा था इसलिए वहाँ पे शो नहीं कर रहा था। अब डॉक विद इन फोल्डर यहाँ पे क्रिएट हो गया। तो दो तरीका आपने सीखा कि कैसे हम डायरेक्ट फोल्डर क्रिएट करके भी डॉक फाइल क्रिएट कर सकते हैं और जो हम किसी भी फोल्डर के अंदर भी क्रिएट कर सकते हैं। और थर्ड, थर्ड वे क्या है कि आप सिंपली यहाँ पे जाएं और यहाँ पे टाइप कर दीजिए कि डॉक्स डॉट न्यू। जैसे ही आप टाइप करके इंटर करेंगे तो आपको एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट ये क्रिएट करके दे देगा ऑटोमेटिक। ठीक है, इस तरह से आप अपने यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अभी आपको मैं दिखाऊं कि इसका फोल्डर हमने सेलेक्ट नहीं किया था, इसका तो हमने विद इन फोल्डर सेलेक्ट किया था क्योंकि हमें यहाँ पे ही दिख रहा है, लेकिन इसकी फोल्डर मुझे नहीं पता है। यहाँ पे जाएंगे आप, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ, यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका फोल्डर आपका अब पता है कि आपने कहाँ सेव किया है इसको, ट्रेनिंग डेमो फोल्डर में। बट आप यहाँ पे अब देखेंगे इसका, इस पे मैं क्लिक करूँ और यहाँ पे माई ड्राइव में, केवल माई ड्राइव में है। मैं इसका अब, अब चेंज करना चाहूँ, लोकेशन मैं सेव करना चाहूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इस पर ट्रेनिंग डेमो फोल्डर पे क्लिक करके और मूव पे करके और मूव कर दूंगा। तो अगेन वो जो हमारा डॉक्यूमेंट्स है जो केवल माई ड्राइव में था वो ट्रेनिंग डॉक डेमो यहाँ पे भी आ गया। तो इस तरह से आप फाइल अपने डॉक फाइल को ऑर्गेनाइज कर सकते हो। और ये सेम वे होता है डॉक, सीट और स्लाइड के लिए, मैं हर बार नहीं बताऊंगा आपको, ये सेम तीनों चीज़ों के लिए क्या होता है, सेम वे होता है कि इस तरह से ही सारे चीज़ें आप डॉक्यूमेंट में क्रिएट करते हो, शेयर कर, मूव करते हो, वो सारी चीज़ें। जैसे मैंने आपको तीन चीज़ें बताया कि आप विद इन फोल्डर्स क्रिएट कर दिए डॉक फाइल, सेम वे में आपको स्लाइड भी क्रिएट कर करते हो, सीट भी क्रिएट करते हो। जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे कि यहाँ पे डॉक्स डॉट न्यू करके आपने डॉक फाइल बनाया, सेम उसी तरह से आप डॉक सीट डॉट न्यू करके गूगल सीट बनाएंगे, स्लाइड डॉट न्यू करके गूगल स्लाइड बनाएंगे, क्रिएट करेंगे। नाउ अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे फाइल के जितने भी ऑप्शंस हैं, मोस्ट ऑफ द केसेस जो भी यूज़ होने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे न्यू है तो न्यू पे डॉक्यूमेंट, जैसे हमारा एम एस वर्ड में भी न्यू आता था, सेम उसी तरह मैं नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए न्यू पे क्लिक कर लेंगे। ओपन है क्या कोई डॉक्यूमेंट्स आप पहले से क्रिएट करके रखे हैं उनको ओपन कर सकते हैं। जैसे आपने ओपन पे क्लिक किया तो जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे पड़े हुए हैं पहले से जो आपने क्रिएट किया है वो सारे के सारे चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं और शो कर सकते हैं। ठीक है, ओपन कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट ऑप्शन हमारा आता है मेक अ कॉपी। जैसे हमने कॉपी करके आपको पहले भी दिखाया था, जो मैंने फोटो कॉपी किया था, इस फोटो को कॉपी बनाया था, सेम उसी तरह से इसकी कॉपी भी एक बन जाएगी। जैसे मैं अगर कॉपी बना करके भी दिखा दूँ आपको, मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे फाइल मेक अ कॉपी, और कॉपी कहाँ पे क्रिएट हो रहा है, ट्रेनिंग डेमो फोल्डर में ही, और मेक अ कॉपी कर कर देंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जैसे ही वो सेव होगा, make copy of a docs within folder आपका यहाँ पे आ गया। ठीक है, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अपने फाइल को, डॉक फाइल को कॉपी कर सकते हैं।
मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, मुझे जो बताना है आपको वो करता हूँ। मैं शेयर पे, तो शेयर पे जो भी मैंने आपको फोल्डर फाइल के साथ शेयर वाला ऑप्शंस बताया, सेम वही ऑप्शन यहाँ पे भी मिल जाता है कि शेयर विथ अदर्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे, जिसका ईमेल आप डालेंगे, जिस भी अपने टीम मेंबर्स का, वो उनके वो चीज़ें शेयर हो जाएंगी, ठीक है, वो चीज़ें यहाँ पे शेयर हो जाएंगी। मैं अगेन फाइल पे जाता हूँ, शेयर पे क्लिक करता हूँ और शेयर विथ अदर्स पे क्लिक करता हूँ। मैं यहाँ पे देखिए व्यूअर का डिफ़ॉल्ट जो सेटिंग होता है वो व्यूअर का ही होता है, आपके और विद इन ऑर्गेनाइजेशन वो व्यूअर व्यूअर का सेटिंग होता है। आप इसको कमेंटर और एडिटर का एक्सेस दे सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से चेंज करके, जैसे मैं अभी एडिटर का दे दूँ और यहाँ पे कॉपी लिंक करूँ, तो आपको कॉपी लिंक जैसे करूँ और डन करूँ तो ये मैं उनको शेयर कर दूंगा, तो वो एडिट कर सकते हैं, यानी कि उनके पास इसमें कुछ भी चीज़ें टाइप करने की परमिशन रहेगी। They are type to here in any way, कुछ भी यहाँ पे टाइप कर सकते हो, डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं, सारी चीज़ें। लेकिन अगर मैं उनको व्यू का एक्सेस दे दूँ तो केवल वो डॉक्यूमेंट को देख सकते हैं, एक्सेस नहीं कर सकते, यानी कि एडिट वगैरह नहीं कर सकते हैं, टाइप नहीं कर सकते हैं। ये हमारा था शेयर का ऑप्शन। नाउ हमारे पास आता है ईमेल। अगर किसी फाइल को डायरेक्ट आप किसी को ईमेल करना चाहते हो, ईमेल एज ए अटैचमेंट, वो डायरेक्ट ईमेल पे क्लिक करके ईमेल दिस फाइल पे क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्ट आपका यहाँ पे टू में पूछेगा, सब्जेक्ट पूछेगा, मैसेज पूछेगा और पीडीएफ फाइल टाइप और सेंड कर देंगे। तो आप इसी को डायरेक्ट एज अ पीडीएफ भी डायरेक्ट ईमेल कर सकते हैं। डाउनलोड पे क्लिक करके तो आप यहाँ पे मल्टीपल टाइप्स के डाउनलोडेबल ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जैसे dot E P U B, web page है, plain text, PDF, rich text format और ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट और Microsoft Word. Open document format जो होता है ओडीटी आई थिंक ये जो आपका है लिब्रे ऑफिस का है फॉर्मेट, वो आप वहाँ से भी कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर मैं एक बार करके दिखा दूँ तो जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का मैं करके दिखाऊँ तो ये आप देखेंगे कि ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक के रूप फोल्डर उसमें ओपन हो गया। नाउ मैं अब बात करता हूँ फाइल पे आकर के रीनेम का, तो आप इस फोल्डर को रीनेम कर सकते हो, तो डायरेक्ट यहाँ पे जाए और इसको रीनेम कर दीजिए, या फिर आप फाइल में जा करके भी रीनेम कर सकते हैं। रीनेम करेंगे तो यहीं पे आएगा, कोई इशू नहीं। उसको मूव करना है, जो मैंने मूव वहाँ से सिखाया आपको बताया, सारे के सारे ऑप्शन यहाँ से भी कर सकते हैं। Add to shortcut to drive कर सकते हैं, मूव टू ट्रैश यानी कि डिलीट कर सकते हैं। वर्जन हिस्ट्री क्या होता है कि जैसे अब देखिए अभी मैंने अभी क्या बताया आपको कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ डेमो के लिए, यहाँ पे गया, मैंने इसको डिलीट किया, मैंने लिखा डेमो ट्रेनिंग डेमो ट्रेनिंग documents मैंने यहाँ पे लिखा। मैं चाहता हूँ इसको, मैं अब देखना चाहता हूँ कि जो मेरा जैसे मैंने अभी चेंज किया, आप कल गए और इसको इसमें कुछ चेंजेस कर दिए, तो वो वर्जन हिस्ट्री कंट्रोल में दिखाता है आपको कि आपकी जो, मैं आपके यहाँ पे दिखाऊंगा वर्जन सी वर्जन हिस्ट्री, यहाँ पे आप देखेंगे कि इस जैसे जैसे टाइम चेंज हो रहा है, देखिए पहले हमारा डॉक्यूमेंट ब्लैंक था और मैं अभी क्या किया वन नाइन पे मैंने अपने कंटेंट ऐड किया, तो दो हमारे पास वर्जन हो गए अलग अलग टाइम पे। तो मुझे जो आ, मुझे चाहिए था कि मान लीजिए आपका पूरा डॉक्यूमेंट इसमें क्रिएटेड हो, आप कुछ चेंजेस कर दिए, तो मैं पिछले डॉक्यूमेंट्स को भी रिकवर कर सकता हूँ, ये वर्जन हिस्ट्री के थ्रू कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे ब्लैंक ही चाहिए था, मैंने यहाँ पर क्या, और यहाँ पे आपका ऑप्शन दिख रहा है रीस्टोर दिस वर्जन, मैंने रीस्टोर दिस वर्जन पे क्लिक करूँगा और then इसको रीस्टोर कर लूँगा। इस तरह से मैंने रीस्टोर इसको कर लिया, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने वीडियोस वगैरह को, अपने डॉक्यूमेंट्स को रीस्टोर कर सकते हैं, यानी कि वर्जन कंट्रोल कर सकते हैं। तो I hope इस आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। जैसे मेक अवेलेबल ऑफलाइन क्या होता है कि जैसे मान लो आपको कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह रीड करना है, देखना है, तो आप उसको मेक ऑफलाइन कर दोगे तो वो आपके सिस्टम पे, वो कैश फाइल में या फिर क्रोम पे वो ऑफलाइन अवेलेबल हो जाता है और आप उसको देख सकते हो, कर काम कवर कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ है। मैं आपका डिटेल्स का बात करूँ तो यहाँ पे डिटेल्स पे क्या है कि लोकेशन क्या है, ऑनर कौन सा है, मॉडिफाइड डेट क्या है, क्रिएटेड कब क्या, ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाता है यहाँ से। नाउ मैं अगर बात करूँ लैंग्वेज का, तो ये लैंग्वेज यहाँ से आप किसी डॉक्यूमेंट का लैंग्वेज भी डायरेक्टली चेंज कर सकते हो, ठीक है। पेज सेटअप में आपको बता दिया। प्रिंट में क्या होता है कि आप डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट कर सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ पे कुछ कंटेंट लेकर के आता हूँ पहले, तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और कंटेंट के लिए मैं चैट जीपीटी यूज़ करता हूँ अगेन। तो चैट जीपीटी में मान लो आपको कोई नोट्स लिखना है किसको, जैसे मैं ये ट्रेनिंग ट्यूटोरियल ये वाला जो मैंने पिछले वीडियोस में आपको सब्जेक्ट क्रिएट किया था, इसी का मैं ले लेता हूँ कॉपी, यहाँ पे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे आपको जैसे देखिए यहाँ पे भी पेस्ट करेंगे तो ये देखिए ब्लैक जो आपका बैकग्राउंड है वो फिल आ गया है, लेकिन आपको कंट्रोल we नहीं करना है, कंट्रोल शिफ्ट भी करना है, देन आपका केवल और केवल कंटेंट ही आएगा यहाँ पे, ठीक है। अब आप जैसे ही फाइल पे जाएंगे और प्रिंट करेंगे, यानी कंट्रोल पी भी करेंगे, तो ये प्रिंट प्रीव्यू ओपन होगा और इस तरह से आपका प्रिंट दिखेगा। और प्रिंट करेंगे तो प्रिंटेड कनेक्टेड रहेगा आपकी, तो वो फाइल प्रिंट हो जाएगी। अगर प्रिंटेड कनेक्टेड नहीं है तो आपकी ये file as a PDF save होगी। तो यहाँ पे लोकेशन पूछेगा, आप दे दो डेमो प्रिंट और यहाँ पे सेव करेंगे तो आपका डेमो प्रिंट आपके डाउनलोड फोल्डर में सेव हो चुका है।
नाउ हम बात करते हैं अब टेक्स्ट बेसिक का, ठीक है। ये सारा दोनों चीज़ें मैं मैं अब दोनों इन दोनों का बात करना हूँ, text basic and formatting text and adding hyperlinks, इन दोनों को बात करूँगा मैं अभी। तो देखिए जब भी आप टेक्स्ट तो ऐड कर लिए, तो जैसे मान लो आप इस टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो सिंपली सेलेक्ट करेंगे। कोई भी वर्क करना हो डॉक्स में, स्लाइड में, सीट में, जो भी कमांड्स आपको अप्लाई करने हैं वो क्या कर सकते हैं आप, यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे बोल्ड कर देंगे। बोल्ड ऑप्शन है, इटलिक है, इटलिक कर लेंगे, अंडरलाइन है, अंडरलाइन कर लेंगे। तो ये सारे के सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। जैसे मुझे इसमें डियर केवल ही बोल्ड चाहिए तो मैं डियर को सिलेक्ट करूँगा, बोल्ड कर दूंगा। मुझे टीम इटलिक चाहिए, मैं टीम को सिलेक्ट करूँगा, इटलिक कर दूंगा। मुझे यहाँ पे टाइम एंड डेट को मुझे अंडरलाइन कर अंडरलाइन कर दिया। मुझे इसका कलर चेंज करना है, मैं कलर चेंज कर दिया। मुझे इसको बोल्ड करना है, बोल्ड कर दिया। मैं चाहता हूँ कि ये जो है वो सेंटर में आए, तो सेंटर के लिए यहाँ पे मैं जाऊँगा अलाइन, यहाँ पे चार मिलते हैं options, align right, left, centre और जस्टिफाई। तो जस्टिफाई क्या होता है मैं आपको दिखाऊंगा कि अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे कुछ आइटम जो स्पेस है एंड यहाँ तक है और टीम थोड़ा सा इससे पहले है, तो इनको मैं अगर इस पर जस्टिफाई अप्लाई करता हूँ, अगर मैं इस पर जस्टिफाई अप्लाई करता हूँ तो इनकी देखेंगे जो बॉर्डर्स हैं दोनों सेम हो गए। अगर मैं सभी कंट्रोल ए करता हूँ और सब पे जस्टिफाई अप्लाई कर देता हूँ तो आप इसकी देखेंगे डॉक्यूमेंट की खूबसूरती थोड़ी सी ब्यूटीफाई हो जाती है, ठीक है। अगर मैं कंट्रोल जेड कर दूँ इनको, अगर मैं दो पेज में इनको इनको कॉपी करता हूँ, जैसे सेलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी कीजिए और यहाँ पे आकर के मैं दूसरे पेज पे आता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ। आपको मैं अगर दिखाऊँ कि मैं इस पेज पे आकर के इस कंटेंट को जस्टिफाई कर देता हूँ और ये विदाउट जस्टिफाई, तो ये देखें कैसा दिख रहा है और सेम इसी डॉक्यूमेंट को आप देखें तो कितना फॉर्मेटेड दिख रहा है। तो ये होता है जस्टिफाई, राइट, लेफ्ट और अलाइनमेंट। तो अगर आपको ये चीज़ समझ में आया हो कि जस्ट ये लेफ्ट हो गया, मतलब कि जो कि आपकी स्टार्टिंग पॉइंट है वो लेफ्ट से रहेंगी, ये सेंटर हो गया, सेंटर में सारा चीज़ चला गया, ये हो गया राइट और ये हो गया आपका जस्टिफाई। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं आपकी सारी मूवमेंट हो रही हैं। नाउ अब बात करते हैं हम कि मुझे अगर मान लो किसी के पीछे बैकग्राउंड में हाईलाइटर चाहिए तो वो भी क्या कर सकते हैं। तो आप सिंपली इस हाईलाइटर वाले बटन पे क्लिक करेंगे और जो भी आप हाईलाइटर यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं वो यहाँ पे हाईलाइटर दे सकते हैं। जैसे मैं अभी यहाँ पर रेड है तो मैं कुछ और देना चाहूँगा यहाँ पे इस तरह से, और इनका मैं भी मैं कलर थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ। मैं इसके जगह पे येलो दे करके मैं इसका कलर ब्लैक कर देता हूँ, तो भी कर सकते हैं। यहाँ पे आ गया। मैं चाहता हूँ इसको सेंटर में करना, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे जा करके सेंटर में कर दूँगा।
ठीक है, तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स को फॉर्मेट भी कर सकते हैं। और फॉर्मेट में क्या है चीज़ें कि जैसे मान लो आप बुलेट ऐड करना, ये सारे के सारे चीज़ें, जैसे मान लो मैंने आपको वहाँ भी दिखाया था कि आपको ऐड करना है कि मैं यहाँ पे दिखाया कि as in tools tools list मैंने दिखाया, तो मुझे टूल्स लिस्ट में दिखाना है, तो मैं यहाँ पे टूल्स लिस्ट में आकर के क्या करूँगा, टूल्स लिस्ट में यहाँ पे टूल्स लिस्ट को सिलेक्ट करके और यहाँ पे मैं आऊँगा, इसको बोल्ड कर दूँगा थोड़ा सा, मैं इंटर करके नीचे आया और यहाँ पे मैं अपना बुलेट पॉइंट्स ऑन कर दूँगा और मैंने लिखा Google, Google Chrome, Google, Google Drive. तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, अपना लिस्ट आइटम भी क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, अगर मैं अभी चाहूँ यहाँ पे तो मैं गूगल डॉक भी लिख सकता हूँ। ठीक है, अगर मैं नहीं चाहता हूँ कि मुझे नंबर बुलेट आइटम्स नहीं, मुझे नंबर बुलेट चाहिए, तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और यहीं पे आकर के इस पे छोटे वाले पे ये सॉरी यहाँ पे नंबर बुलेट पॉइंट्स हैं और यहाँ पे आपको नंबर बुलेट्स दिख रहे हैं, नंबर बुलेट्स पे क्लिक करेंगे तो वन टू थ्री आ जाएगा। और भी इसका फॉर्मेट आप देखना चाहते हैं तो वन टू थ्री इस तरह से ए बी सी डी आ जाएगा, इस तरह से वन टू आ जाएगा। तो इसमें आप अगर आप देखेंगे इसमें कि इसमें ब्रैकेट्स लगे हुए हैं और इसमें नहीं लगे हुए हैं, तो इसमें आप देखेंगे ब्रैकेट नहीं है। अगर मैं चाहता हूं कि मुझे गूगल क्रोम के जैसे ही मैं इंटर करूंगा और मैं चाहता हूं कि गूगल क्रोम के अंदर मैं क्या-क्या टॉपिक्स बात करने वाला हूं, तो इनकी जो लिस्ट है यानी कि एक लेवल मैं अंदर जाऊंगा तो मैं टैब प्रेस करूंगा और देखेंगे कि यहाँ पे ए ऑप्शन आ गया, यानी कि गूगल क्रोम में बने कि इंस्टॉलिंग गूगल, फिर change the profile, change the profile. तो इस तरह से हम क्या करते हैं, सब लाइन सब बुलेट्स ऐड कर सकते हैं। अगर मैं मुझे चाहिए कि चेंज प्रोफाइल को मुझे मेन बुलेट बनाना है तो आपको कुछ नहीं करना है, यहीं पे रहना है आपको, ये कर्सर यहाँ ब्लिंक करता रहना चाहिए इस लाइन में और शिफ्ट टैब प्रेस कर देना है, कंट्रोल जेड और यहाँ पे शिफ्ट टैब प्रेस कर देना है, नहीं आ रहा है, यहाँ पे आइए लास्ट में शिफ्ट टैब, ये लास्ट में आकर के शिफ्ट टैब प्रेस करेंगे तो ये आपका मेन बुलेट लिस्ट में चेंज हो जाएगा और टैब प्रेस करेंगे तो ये आपका सब बुलेट बन जाएगा। यहाँ पे शुरू बिगिनिंग में आकर के जो आपका सेंटेंस है और यहाँ पे शिफ्ट टैब कर देना है तो ये आपका मेन बुलेट में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे इंडेंटेशन है। इंडेंटेशन क्या होता है कि यहाँ पे डिस्टेंस बिटवीन द मार्जिन और आपका स्टार्टिंग पॉइंट, टेक्स्ट का स्टार्टिंग पॉइंट, उसको उसको हम लोग बोलते हैं इंडेंटेशन। तो यहाँ पे इंडेंटेशन इंक्रीज होता है, देखेंगे यहाँ पे यहाँ से डिक्रीज होता है, ये लास्ट हो गया यहाँ पे और यहाँ से इंक्रीज हो रहा है, यहाँ से ये लास्ट हो रहा है। तो इस तरह से हम इंडेंटेशन को भी इंक्रीज डिक्रीज करते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो फॉन्ट का साइज है उनको हम कैसे डिक्रीज इंक्रीज करेंगे। यहाँ पे सेलेक्ट करके फॉन्ट के यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करके साइज इंक्रीज कर सकते हैं और यहाँ से डिक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे डायरेक्टली टाइप भी कर सकते हैं, मुझे ट्वेंटी चाहिए, मैं ट्वेंटी टाइप कर दिया यहाँ पे।
मुझे इस फॉन्ट की फैमिली चेंज करनी है, जैसे कॉमिक सेंस मुझे चाहिए, मैंने कॉमिक सेंस ले लिया। मुझे यहाँ पे टेक्स्ट जो है वो उनको बनाना है, कोई प्रॉपर्टीज़ उनको शो कराना है कि ये हेडिंग है, ये नॉर्मल टेक्स्ट है, तो मैं टाइटल दे दिया तो ये टाइटल हो गया। तो टाइटल देखेंगे, टाइटल थोड़ा बड़ा रहता है तो टाइटल शो करेगा। मुझे यहाँ पे डॉक्यूमेंट की कितना जूम चाहिए, कितनी जूम चाहिए, जैसे मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे 100 प्लस कर दूँगा तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि जो, जो, जो डॉक्यूमेंट की पेजेस हैं उनकी परसेंटेज हमने जूम किया है। तो मैक्सिमम परसेंटेज यहाँ पे 200 होता है, ठीक है, और मिनिमम परसेंटेज आपका 50% होता है। और यहाँ फिट कर देंगे तो ये आपके स्क्रीन पे फिट रहता है। तो मैं हमेशा 100% रखता हूँ वो, ताकि डॉक्यूमेंट आपकी विजिबिलिटी अच्छी होती है और आपको प्रॉपर चीज़ें समझ में आती रहती हैं। यहाँ पे स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक है, जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे इंस्टॉलिंग का आ रहा है कि अभी मैंने इंस्टॉल नहीं कर रखा है, तो मैं एक्सेप्ट कर लेता हूँ, ठीक है। यानी कि स्पेलिंग सही है तो कोई इश्यू नहीं है, यहाँ पे एक ही हमारा एरर था तो वो उसको इंस्टॉलिंग का ऑप्शन सही कर दिया। नाउ जो प्रिंट आप ऑप्शन फाइल के अंदर देखे थे वो यहाँ पे है। आपको अंडो रीडो करना है कि जैसे मान लीजिए आप अंडो करना चाहते हैं वो कि जो आपने पिछला स्टेप किया था उसको अंडो कर लें, जो नहीं नहीं आपको वो चीज़ें सही लगी थी आप रीडो कर दो, तो इस तरह से अंडो रीडो यहाँ पे कर सकते हैं। कोई सर्च आपको करना है, सर्च द मेन्यू और अल्ट फॉरवर्ड स्लैश आपको कर सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको कोई भी, जैसे बोल्ड आप सर्च करना चाहते हैं तो बोल्ड आपका वो हो जाएगा। जैसे आप मुझे इसको सेलेक्ट करके मुझे यहाँ से यहाँ तक क्या करना है, बोल्ड करना है, तो मैं सर्च करके भी बोल्ड कर सकता हूँ, सर्च करके भी बोल्ड कर सकते हैं, या सिंपल जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे वही मैं बोल्ड कर सकता हूँ, ठीक है। आपको ये पूरा का पूरा चीज़ें जो फाइल टैब का है वो चीज़ें समझ में आएंगी। नेक्स्ट हमारा थिंग है कि हाइपर लिंक करना। जैसे मान लो कि मैं चाहता हूँ कि ये जब भी आ, मैं इस डॉक्यूमेंट में आऊँ और मैं इस लिंक को कॉपी कर लूँ, या फिर मैं जाऊँ इस फोल्डर पे इसको मैं कोई लिंक कॉपी कर लूँ इस या इमेज का, मैं शेयर पे जाता हूँ और कॉपी लिंक कर लेता हूँ कि जैसे ही मैं यहाँ पे कहीं पे क्लिक करूँ, click here to view the photo, मैं अगर लिख दूँ यहाँ पे क्लिक here to, मैं केवल अब इस क्लिक here पे कोई लिंक लगाना चाहता हूँ तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और इंसर्ट पे जाऊँगा और यहाँ पे इंसर्ट पे जाने के बाद आपको दिख जाएगा हाइपर लिंक और लिंक, यहाँ पे कंट्रोल के आ रहा है, लिंक पे क्लिक कर दीजिए और उस लिंक को यहाँ पेस्ट कर दीजिए और अप्लाई कर दीजिए। तो अभी देखेंगे ये ग्रीन बन गया। अभी इस पे जा रहे हैं आप तो कोई भी इस तरह से जैसे ही क्लिक करेंगे ये लिंक ओपन हो गया, प्रीव्यू दिखा देगा, या फिर कंट्रोल के साथ इस पे जाएंगे या फिर इसको तो आप क्लिक करेंगे तो ये आपका लिंक क्या होगा, ओपन हो जाएगा। जैसे ही इस पर क्लिक करके आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपका न्यू टैब में इस लिंक को वो प्रीव्यू करा देगा कि ये आपका इमेज शो इस पर्टिकुलर लिंक पे ये चीज़ें थी।
ठीक है। तो इस तरह से हम हाइपर लिंक करते हैं। और रिमूव करना हो तो राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पे रिमूव लिंक आ रहा है, रिमूव लिंक कर दीजिए। तो आपको आई होप ये चीज़ें समझ में आ गई कि हम कैसे लिंक को ऐड करते हैं, कैसे रिमूव करते हैं। नाउ हम बात करते हैं header, footer and page break का, ठीक है। हेडर फुटर, तो हेडिंग, हेडर का नाम ही है हेडिंग, यानी कि जो हेडिंग पे लगेगा, यानी कि आपके documents के टॉप में रहेगा। और फुटर जो आपके documents के फुट नोट, यानी कि फुटर बॉटम में रहेगा, जो आपका हेडर है वो टॉप में रहेगा, ठीक है, इस तरह से। अब उनको ऐड कैसे करते हैं हेडर फुटर, तो जो भी चीज़ें आपको ऐड करनी है वो कुछ भी हो, इमेज हो, फुटर हो, कोई भी चीज़ आपके documents में लेकर के आना है, वो किस ऑप्शन से आएंगी, इंसर्ट से। तो इंसर्ट में हम जाएंगे और यहाँ पे आपको दिख जाएगा हेडर एंड फुटर। तो मैं अगर यहाँ पे गया हेडर एंड फुटर में, मुझे हेडर लगाने हैं, हेडर पे गया और मैंने लिख दिया कि यहाँ पे ट्रेनिंग डॉक, मैंने लिख दिया ट्रेनिंग डॉक्स, और मैं कर दिया यहाँ पे इंटर, या फिर उस पर जाइए और यहाँ पे ऑप्शन दे दीजिए header format, page number, remove header यहाँ पे आ रहा है वो करने के लिए। लेकिन आप सिंपली यहाँ बाहर क्लिक कर दिए तो ये आपका हेडर हो गया। अब आप इसका आप सोचेंगे कि ये तो मैं डायरेक्टली यहीं पे टाइप कर दूंगा, यस कर सकते हैं, लेकिन इनका बेनिफिट क्या होता है कि आप एक पेज पे ऐड करेंगे और वो मल्टीपल पेज पे आपको दिखेगा। देखिए ट्रेनिंग डॉक, मैं यहाँ पे जितने पेज हैं वहाँ पे दिख रहा है। मैं अगर यहाँ पे एक ब्लैंक पेज भी लेता हूँ, मैं ब्लैंक पेज, तो ये ऑटोमेटिक ट्रेनिंग डॉक आ रहा है। तो ये बेनिफिट होता है कि आपके जितने भी documents आपको 90 पेज के हैं, 20 पेज के हैं, एक बार हेडिंग ऐड करोगे वो सारे पेज पे दिखेंगे। अब मैं अगेन फुटर ऐड करके दिखा देता हूँ आपको। अगेन मैं इंसर्ट में गया, हेडिंग फुटर और फुटर पे क्लिक किया और मैं फुटर, अब फुटर क्या होगा आपको बॉटम में लगेगा, तो मैं लिख देता हूँ thank you, ठीक है, thank you for attending training, इस तरह से मैंने लिख दिया और मैं बाहर क्लिक किया तो ये देखेंगे कि अब सभी पेज पे ये चीज़ें दिखेगा। कहाँ पे दिखेगा, बॉटम में, because हमने अभी क्या ऐड किया था, फुटर, तो फुटर अभी कभी भी दिखेगा वो बॉटम में दिखेगा। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, ये चीज़ें ऐड कर सकते हैं। इंसर्ट हमारा एक आता है पेज ब्रेक। ये ब्रेक क्या होता है कि हम अगर अपना पेज ब्रेक करना चाहते हैं, जैसे मैं कंट्रोल इंटर करके कर रहा हूँ, तो ये सारे के सारे क्या दिखते हैं हमारे ब्रेक सेक्शन है, जिस section break, continuous column break, ये सारे आप ब्रेक यूज़ यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। नाउ हमारा आता है working with tables and inserting image, कि हम अपने documents में कैसे टेबल इंसर्ट करेंगे। सपोज that मैं चाहता हूँ यहाँ पे कि मैं एक टेबल बनाऊँ जिसमें कि मेरा टाइम के टाइम के प्रॉपर टाइम एक टेबल में कि मैं अपना ट्रेनिंग है मुझे, तो मैं चाहता हूँ कि मान लो अगर Googlewworkspace है का ट्रेनिंग है और उसमें गूगल क्रोम, गूगल ड्राइव, ये सब ट्रेनिंग किस डे को, किस टाइम को, कौन लेगा, ये सारा चीज़ें मैं डिटेल्स एक बार इस मेल में देखना देना चाहता हूँ या क्रिएट करना चाहता हूँ इस डॉक्यूमेंट में। तो मैं सबसे पहले जाऊँगा इंसर्ट में, टेबल पे जाऊँगा, यहाँ पे टेबल आपको मिल जाएगा। वेयर is table, table या यहाँ फर्स्ट सेकेंड ऑप्शन ही मिल जाता है आपको, टेबल, इंसर्ट टेबल, इंसर्ट में आप जाएंगे टेबल, टेबल में आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे बताना होगा कि कितने आप कॉलम चाहते हैं, कितने रो चाहते हैं। तो अगर आपको मान लो सिंपली नहीं भी पता है तो आप सिंपल सा थ्री बाई थ्री का ऐड कर लो और जितने भी आपको ज़रूरत होंगे वहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आपको ऐड कर सकते हो। कैसे ऐड कर, मान लो अभी आपने तीन कॉलम ऐड कर दिया और दो रो कर दिया। आपको चाहिए होता था कि मान लो मैं अगर बात करूँ कि यहाँ पे मैं अगर देता हूँ एप्लीकेशन नेम, ऐप नेम, ठीक है, मैं कि यहाँ पे ऐप नेम डालूंगा और यहाँ पे डे रहेगा, नेक्स्ट में टाइम रहेगा। अब मुझे चाहिए कि एक कॉलम और चाहिए जो कि मैं ट्रेनर नेम बता सकूं, तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा और यहाँ पे insert row above, insert row below, insert row column left right. तो मुझे कि कहाँ पे चाहिए, मुझे लेफ्ट साइड चाहिए, मुझे राइट साइड चाहिए, सॉरी राइट साइड। तो मैंने यहाँ पे इंसर्ट कॉलम राइट करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास एक और कॉलम राइट साइड आ गया और मैं यहाँ पे दे सकता हूँ ट्रेनर नेम, ठीक है, इस तरह से मैं ट्रेनर नेम दे सकता हूँ। मैं इसको एडजस्ट भी कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे day, time and trainer name का जो विड्थ है, उनको कॉलम का विड्थ जो है वो मैं सेट कर सकता हूँ। इनको मैं सेंटर में कैसे करूँगा, तो मैं सेलेक्ट करूँगा इन सभी को, मैं यहाँ पे जाऊँगा अलाइनमेंट में और इसको कर दूंगा मैं सेंटर, तो ये सारे सेंटर में जाऊँगा। और जितने भी टेक्स्ट आप यहाँ पे अप्लाई कर रहे थे formatting, वो सारे के सारे formatting यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे अपने में मैं बात करूँ कि गूगल क्रोम है आपका, गूगल क्रोम है, डे मंडे को होगा, मंडे, टाइमिंग इसका रहेगा आप मान लो एट पी एम, ट्रेनर, ठीक है, इस तरह से। तो आप इस तरह से टेबल क्रिएट कर सकते हैं। अब मान लो मुझे एक और टेबल नीचे चाहिए था, तो मैं कैसे अब ए, ए, रो चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली राइट क्लिक करके इंसर्ट रो बिलो कर सकता हूँ। यस, अगर मुझे एक और चाहिए तो मैं टैब भी प्रेस करते जाऊँगा, जितना बार मैं टैब प्रेस करूँगा और इंड रो में और इंड कॉलम में आएगा यहाँ पे लास्ट रो लास्ट कॉलम, यानी कि लास्ट कॉलम ये हो गया, लास्ट रो ये हो गया। यहाँ पे कर्सर आने के बाद टैब प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक ये नीचे हमारे पास क्या कर देगा, रो ऐड कर देगा। तो इस तरह से हम अपने टेबल के साथ वर्क करते हैं। ना हमारा नेक्स्ट थिंग है कि हम कैसे अपने documents में इमेज को इंसर्ट करेंगे। हमने पिछले वीडियो में देखा था कि इंसर्ट कैसे लिंक करते हैं, लेकिन हम इमेज कैसे इंसर्ट करेंगे। तो अगेन मैं इंसर्ट पे जाता हूँ और इमेज पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, जैसे सर्च फ्रॉम द वेब, आप डायरेक्ट गूगल से भी सर्च करके इंसर्ट कर सकते हो, ड्राइव से कर सकते हो, फोटोज़ बाय यूआरएल और कैमरा, और अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर। मेनली लोग जो उन जो अपना फ़ोटोज़ वगैरह इंसर्ट करते हैं वो अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर ही करते हैं। तो आपको मैं ये टास्क दे रहा हूँ, आप ये जितने भी फर्स्ट ऑप्शन मैं बता रहा हूँ और बाकी के आपको अपने आप से करके देखना है। अगर कोई एरर आएगा, कोई भी आ, कहीं भी आप फंस जाएंगे तो आप कमेंट बॉक्स या क्यू एन ए बॉक्स में जा करके आप अपना क्वेरी रेज कर देना, मैं आपका क्वेरीज को वहाँ रिप्लाई दे दूंगा। तो पहला ऑप्शन मैं बताऊंगा, बाकी आपको सारे ऑप्शंस करने हैं। सेम वे होगा, कुछ कुछ चेंजेस होंगे। देखता हूँ मैं कि आप चीज़ों को समझ पाए हैं कि नहीं समझ पाए हैं। तो आपको सिंपली क्या करना है, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर पर क्लिक करना है और अपलोड पर जैसे ही जाएंगे और इस इमेज को सिलेक्ट कर लेंगे और ओपन कर देंगे। तो आप सिंपली देख पा रहे हैं कि इस इमेज को सिलेक्ट कर लिया गया और यहाँ पे आ गया। अब मैं बात करता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि ये जो यहाँ पे इमेज है, मैं इसको देखिए मूव नहीं कर पा रहा हूँ। अगर मैं मूव कर पा रहा हूँ, नहीं कर पा रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको मोड मिलता है, जैसे रैप टेक्स्ट, यहाँ पे ब्रेक टेक्स्ट, यहाँ पे आपको मिलता है बिहाइंड द टेक्स्ट और इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट। तो मैं इसको क्या करता हूँ, राइट क्लिक करके एडजस्टमेंट या फिर मैं इसको कर देता हूँ ये। तो ये रैप टेक्स्ट में क्या होता है कि ये इसके साइड में जो भी एरिया बचा हुआ था उसने, जैसे मैं इसको बड़ा करता जाऊंगा तो ये देखिएगा यहाँ पे टेक्स्ट हटता जाएगा, टेक्स्ट हट गया, ठीक है। तो मैं इसको अगर फर्स्ट वाला आइटम रखता हूँ तो ये इस तरह से एडजस्टेबल होता है। तो आपको अगर लिंक करना है कि वो कहीं अपना पोजीशन चेंज ना करे तो आप फर्स्ट वाले ऑप्शन को कर सकते हो। इसका नाम है इनलाइन, इसका नाम है रैप टेक्स्ट, इसका नाम है ब्रेक टेक्स्ट। ब्रेक टेक्स्ट में क्या करोगे कि आपका ये छोटा भी करोगे फिर भी ये टेक्स्ट इसके साइड में नहीं आएगा, देखो साइड में नहीं आ रहा है। अगर यही आप रैप टेक्स्ट कर दोगे, रैप टेक्स्ट, तो ये आप जैसा जैसा इमेज बना हुआ है ना वैसा वैसा आएगा। बिहाइंड द टेक्स्ट कर दो, ये टेक्स्ट के बिहाइंड में चलेगा। इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर दो, टेक्स्ट के ऊपर आ गया। तो मैं मुझे ज़्यादा मतलब अच्छा लगता है ये वाला कि अगर आपको इनके पोजीशन चेंज नहीं करने हैं तो आप फर्स्ट वाले रखो, बाकी ओके है। अभी देखो आपको इमेज ऑप्शन और रिलेटेड मिल जाते हैं। इमेज ऑप्शन में आप आओगे तो इनकी साइज एंड रोटेशन, ये सारे ऑप्शंस आपको आप खुद से एक्सप्लोर करना। मैं अगर इनको ज़्यादा डिटेल्स में लेकर के जाऊंगा तो ज़्यादातर ये यूज़ में भी नहीं आते हैं आपके, जो मतलब फ्रिक्वेंटली यूज़ में नहीं आते हैं, ये एडवांस चीज़ें हैं। तो हम जब एडवांस ट्यूटोरियल्स लेकर के आएंगे और एडवांस ट्रेनिंग आपको जब मिलेंगी उसमें वो सारी की सारी चीज़ें एक एक पॉइंट आपको सिखा दी जाएंगी। अभी मैं बेसिक और जो फ्रीक्वेंट यूजेबल चीज़ें हैं मैं उनके ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहा हूँ आपको। जब ये बेसिक के बाद मैं एक इंटरमीडिएट ट्रेनिंग लेकर के आऊँगा और देन एडवांस, तो वो आप सेकंड थर्ड में पूरे के सारे चीज़ें ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर पाएंगे, ठीक है। मैं मैं सिंगल सिंगल ट्यूटोरियल्स में आपको सारे ऑप्शंस एक एक करके एक्सप्लोर कर करा दूंगा, ठीक है। तो अभी के लिए आप इतना ही समझें। नेक्स्ट हमारा थिंग्स है शेयरिंग एंड Collaboration. जैसे मान लो कि मैं अपने एक जो हमारा कलीग है या फिर टीममेट्स है, मेंबर टीम मेंबर है, उनको मैं शेयर करना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि वो इस, मैंने तो डॉक्यूमेंट क्रिएट कर दिया, मैं चाहता हूँ कि वो हम इस डॉक्यूमेंट को फॉर्मेट करें, यानी कि कुछ अच्छा अट्रैक्टिव चीज़ और फिर फॉन्ट वगैरह चेंज कर दे, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा कि फाइल पे जाऊँगा, शेयर बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे शेयर विथ अदर्स पे क्लिक करूँगा और मैं जिसको भी एक्सेस देना चाहता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे इस पे देना चाहता हूँ और मैं एडिटर का एक्सेस देना चाहता हूँ और मैं सेंड कर दूँगा। तो आपको मैं ये भी दिखा देता हूँ कि कैसे ये चीज़ें वहाँ पे उस ईमेल पे आती हैं और आप उसको कैसे एक्सेस कर पाते हैं। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं वो वाला ईमेल ओपन करता हूँ और यहाँ पे आने के बाद मैं आपको इसका जीमेल ओपन करता हूँ, क्योंकि आप जब भी किसी को शेयर करेंगे ना तो वो उसके जीमेल में ही एक तरह से मेल के थ्रू जाएगा। जैसे यहाँ पे देखेंगे मेरा नेम आ रहा है और मैंने ये डॉक्यूमेंट शेयर किया है, तो मैं इसको इस डॉक्यूमेंट पर डायरेक्ट क्लिक भी कर सकते हो या फिर इस मेल को ओपन करो और इस मेल को ओपन करने के बाद ओपन करने के बाद यहाँ पे ओपन पे क्लिक कर लो और तब then आप इसको एक्सप्लोर कर पाओगे। आप देखना, मैं अभी इसको दिखाऊंगा आपको real-time में कि कैसे हम एक्सप्लोर कर सकते हैं इसको। देखेंगे आप, इस देखिए real-time में अभी ये हमारा है। मैं इसको फिट करता हूँ, फिट स्क्रीन, और इसको भी मैं कर लेता हूँ, फिट कर लेता हूँ यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आकर के फिट। अभी आप देखेंगे मैं दोनों डॉक्यूमेंट्स आपके इन फ्रंट ऑफ you रखा हूँ मैं, और मैं देखिए अब मैंने ये मेरा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, मैं इसका ऑनर हूँ यहाँ पे, ये मैं इसका ऑनर हूँ यहाँ पे, और मैं चाहता हूँ कि ये जो आ, मैंने जिसको शेयर किया है वो डॉक्यूमेंट पे काम करे। तो अभी देखेंगे real-time में मेरा कैसे ये चीज़ें शो होगा। जैसे मैं चाहता हूँ कि ये जो हमारा डियर टीम है और ये टेक्स्ट है, ये यहाँ पे क्या लग रहा है, ऑड लग रहा है, because इसकी जो फॉन्ट साइज़ है वो क्या है, ज़्यादा मैक्सिमम है। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे क्योंकि मैंने इसको जो विंडोज छोटा कर रखा हूँ इसलिए आपको डायरेक्ट ऑप्शन नहीं शो हो रहे हैं, ये थ्री डॉट्स पे आ जाएंगे तो शो होगा। मैं इसको छोटा करता हूँ, आप देख पाएंगे कि real-time में आपको छोटा होता हुआ दिखेगा इसका। तो ये क्या कर सकता हूँ कि जो भी चेंजेस मैं अगर एडिटर का एक्सेस देता हूँ इसको, तो मैं इसको edit, ये पूरा का पूरा edit कर पाएगा। जो हम, जो भी हमारा टीम मेंबर है जिनको मैं edit एक्सेस दूंगा वो edit कर पाएगा। ठीक है, तो मैंने edit करके आपको दिखाया, इसका कलर भी मैं चेंज कर दूँ तभी आपको और बेटर वे में समझ में आए। मे बी सॉरी, इसका कलर थोड़ा सा डार्क रखता हूँ इस तरह से, ये रहा, मैंने इसका बोल्ड कर देता हूँ। अब देखिए ये काम किया, मैं चाहता हूँ कि अब ये जो है इनका परमिशन चेंज किया जाए कि अब ये एक्सेस यानी edit नहीं किए करें, अब केवल ये शो करें, यानी कि केवल देख पाएँ लेकिन edit नहीं कर पाए। कैसे चेंज करना होगा इनका एक्सेस? Now file पे जाएंगे हम, मैं अभी शेयर पे क्लिक करूंगा, शेयर विथ अदर्स, और देखिए इनके पास यहाँ पे दिखा रहा है ना कि शेयर किसके साथ शेयर है, तो ये एडिटर के जगह पे यहाँ पे मैं अगर केवल व्यूअर कर दूंगा और इसका अभी मैं रिफ्रेश करता हूँ तो अभी देखिए ये क्या कर सक, अभी अभी सेव नहीं हुआ, अभी सॉरी सेव नहीं हुआ है। मैं क्या करूँगा, इसको व्यूअर करके सेव करूँगा। जैसे ही मैं सेव करूँगा, अभी यहाँ पे देखना ये ऑटोमेटिक अगर मैं भी अगर रीलोड हो तो ये क्या करेगा, यहाँ पे मैं अगर जैसे ही इसको चेंज करने जाऊँगा अभी चेंज हो रहा है because ये क्या है, अभी मैं इसको एक बार रीलोड जैसे ही करूँगा हमारे पास परमिशन हट गया। अभी भी हो रहा है। फाइल अगेन मैं एक बार चेक कर लेता हूँ हुआ है कि नहीं। यस, व्यूअर का है। It may be अभी कुछ एरर आ रहा हो, या फिर मैं इसको ना अगेन मैं शेयर शेयर करता हूँ, शेयर पे जा कर के शेयर करता हूँ और मैं इसको रिमूव करता हूँ, इनका रिमूव एक्सेस, और मैं इसी पे ईमेल आईडी पे अगेन जा कर के इनको मैं करता हूँ एडिटर के जगह पे व्यूअर का अब एक्सेस देता हूँ और सेंड करता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैंने इसको गया और अगेन मैं इसमें आया, अगेन मैं इस पे यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे आने के बाद ओपन किया और ओपन करने के बाद अभी मैं यहाँ पे देखता हूँ ये चेंज हो रहा है। I think एक second, it may be it is my mistake. Okay, क्यों हो रहा है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एरर आ रहा है कि ये जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग में है एडिटर का है, इस वजह से क्या हो रहा है, एडिटिंग का आ रहा है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ व्यूअर का, और जैसे ही मैं व्यूअर क्लिक करूँगा और डन करूँगा तो इसका जो मेन एक्सेस है वो क्या होगा, व्यूअर का। अब मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ आपको, तो अभी आप देखेंगे कि अब ये क्या कर सकता है, यहाँ पर रिक्वेस्ट edit एक्सेस आने लगा, पहले नहीं आ रहा था, अब आने लगा रिक्वेस्ट edit एक्सेस। तो ये हमारा ऑप्शंस क्या हो रहा था, यहाँ से जो डिफ़ॉल्ट उसका मेन पेरेंट परमिशंस था वो edit का आ रहा था, इसलिए मैंने मैं चेंज कर रहा था तो यहाँ पे ये चेंज नहीं हो पा रहा था। अब ये क्या कर सकता है, चेंज नहीं कर सकता। मैं कितना भी अगर टाइप करूँ ये चेंज नहीं कर सकता, बट मैं ओरिजिनल ऑनर हूँ, मैं इस यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ। अब देख रहे हैं मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ तो मेरा नेम यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जब ये कोई सिलेक्शन को काम कर रहा है ये कुछ नहीं कर सकता। ये फाइल को डाउनलोड शेयर कर सकता है लेकिन edit नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने इसको व्यू एक्सेस दे रखा है। अगर रिक्वेस्ट edit एक्सेस पे क्लिक करूंगा और ये रिक्वेस्ट edit एक्सेस जैसे ही सेंड पे करेगा तो हमारे पास एक मेल आएगी कि ये समवन वांट्स edit एक्सेस, इस तरह से करके आएगा। तो मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे, कि यहाँ पे देखिए आया कि सारथी लैब कोच फ्रॉम क्या कर रहा है, शेयर रिक्वेस्ट edit एक्सेस। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे एडिटर का है और यहाँ पे जैसे ही मैं शेयर पे क्लिक करूँगा और अगेन ये रिफ्रेश मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा, देन ये क्या होगा, अगेन इसको परमिशंस मिल जाएगा एडिट करने का। तो आई होप आपको यहाँ पे जो एरर आया उसको भी आपको लर्निंग करने का मौका मिला कि आप लर्न कर पाएँ कि क्या एरर आ सकता है और किन किन चीज़ों को हमें माइंड में रखना है जब हम किसी को शेयर कर रहे हैं, किसी को edit एक्सेस या फिर व्यू एक्सेस प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आपको हमेशा जब आप आ, किसी ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू शेयर कर रहे हैं तो आपको उस ऑर्गेनाइजेशंस के भी पेरेंट चीज़ों को देखना पड़ेगा कि आप वो पेरेंट में शेयरेबल जो edit एक्सेस है या फिर व्यूअर एक्सेस है, तो उन चीज़ों को आपको देखना पड़ेगा। Thank you. Now मैं बात करने वाला हूँ अभी कि एडिंग एंड रिप्लाइंग कमेंट्स। जैसे कमेंट रहता है आपका कमेंट का, तो मैं इसको भी मैक्सिमाइज़ करके इसका भी मुझे एक बार और कहाँ वर्क है मैं उसको दिखाऊंगा आपको। जैसे अभी मान लीजिए कि मैंने अभी कोई कमेंट किया, ठीक है, कि जैसे मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो भी चीज़ें वर्क हो रही हैं, जैसे मान लीजिए अपकमिंग आया तो अपकमिंग के जगह मैं पास ट्रेनिंग या फिर कुछ चाहता हूँ, या फिर मैं चाहता हूँ कि इसकी जो साइज़ है वो कम करे, जो जिसको मैं असाइन करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, कमेंट ऐड करूँगा। कमेंट कैसे ऐड करते हैं, इंसर्ट, इंसर्ट पे जाऊँगा और यहाँ पे आपको दिख जाएगा comment, where is comment, comment यहाँ पे आपको दिख रहा है लिंक के जस्ट नीचे। कमेंट पे मैं क्लिक करूँगा। कमेंट किसको करना है, जिसको करना है मैं एट द रेट के साथ उसका ईमेल टाइप करूँगा, ठीक है। मैं यहाँ पे गया और यहाँ पे क्लिक किया और असाइन टू यहाँ पे क्लिक कर दिया असाइन। तो मैंने असाइन क्या किया, मैसेज भी कुछ नहीं लिखा, लेकिन ये चीज़ें असाइन हो गई। लेकिन मैं अगेन चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं गया और edit भी कर सकता हूँ, इसको डिलीट भी कर सकता हूँ। तो मैं edit करके जाता हूँ और मैं यहाँ पे मैसेज लिखता हूँ कि चेंज द फॉन्ट साइज, मैंने लिख दिया चेंज द फॉन्ट साइज, और मैं अप्रॉक्स में डाल देता हूँ कि अराउंड 25 पॉइंट, यानी कि 50 पॉइंट इसका क्या होगा हमारा, इसकी पॉइंट रखना है। तो मैं जिसको किसको शेयर किया अपने सेकंड वाले ईमेल पे, मैं यहाँ पे जाऊँगा, अपना मेल चेक करूँगा और जैसे ही मेरे पास मेल रिसीव होगा तो यहाँ पे आप देखेंगे, मैं रिफ्रेश कर देता हूँ एक बार इसको। यहाँ पे देखिए ये हो रहा है सो कि change the font size PPT.
जब यहाँ पे शो हो रहा है तो मैं क्या करूँगा कि इस, इसको सेलेक्ट करके, यानी कि सिलेक्टेड है, इस फॉन्ट पे मैं हूँ, तो यहाँ पे जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा कमेंट पे, ये हाईलाइट हो जाए कि इस चीज़ों को मुझे क्या करना है, चेंज करना है। मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे जा करके फॉन्ट साइज़ का मैं ट्वेंटी फाइव सिक्स है तो मैं ट्वेंटी फाइव कर दूँ, या फिर मैं इसको और छोटा कर दूँ ताकि मुझे चेंजेस दिखे। ट्वेंटी पॉइंट मैंने कर दिया और मैंने वर्क कर दिया। तो अब मैं क्या करूँगा, इसको मार्क एज डन कर दूँगा, यानी कि मार्क एज डन। या फिर मैं चाहता हूँ कि मैं अब आपको अपडेट भी कर दूँ कि मैंने क्या किया है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करके या फिर मैं उनको रिप्लाई भी कर सकता हूँ। मैं इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो रिप्लाई कि I have done it, और मैं यहाँ पे ब्रैकेट में पॉइंट बता दूँगा कि ट्वेंटी पॉइंट मैंने किया है, ठीक है, और मैं रिप्लाई कर दूँगा। तो अगेन आप यहाँ पे देखेंगे कि वो रिप्लाई आ चुका है, I have done it यहाँ पे। तो मैं इसको क्या कर दूंगा, मार्क एज डन कर दूंगा। तो ये क्या हो गया, यहाँ से भी हो गया, यस हमारा काम हो गया। तो इस तरह से हम कमेंट Collaboration भी करते हैं कि आपको कोई भी चीज़ें को शो करना, हाइड करना, या फिर कमेंट करके बताना है कि आपको आ, उन चीज़ों को कैसे आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ पे भी ऑप्शन आ रहा है कमेंट करने का, या ऐड इमोजी करने का, रिएक्शन करने का, सजेशन एडिट्स करने का। तो सजेशन edit क्या है कि आप किसी को edit करने का सजेस्ट भी कर सकते हैं कि यहाँ पे ये चीज़ होगा, यहाँ पे ये चीज़ होगा। तो अगर मैं ये भी सेम एज अ कमेंट भी ही चलता है जैसे मैंने आपको करके अभी दिखाया वो वो चीज़ें। Now keyboard shortcuts हैं जो कि आपको मैंने लास्ट यहाँ पे बता रखा है कि आप आ, जो भी कट कॉपी पेस्ट जो जितने भी सारे ऑप्शंस मैंने यूज़ किया अभी शॉर्टकट्स वगैरह वो सब यहाँ पे मैंने लिस्ट आउट कर रखा है, आप ये देख सकते हैं। और मोर डिटेल्स में आप देखना चाहते हैं गूगल डॉक, गूगल डॉक के बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पे लिंक पे क्लिक करके आप सिंपली जांच करके और रीड कर सकते हैं डॉक्यूमेंट।